Smartphones के अंदर battery एक ऐसी चीज है जिसके अंदर जो इनोवेशन है यहाँ पे सबसे कम हो रहा था और काफी लंबे समय से हम यहाँ पे वही पुरानी batteries को यहाँ पर यूज कर रहे थे, लेकिन शायद ये कुछ चीजें बदल सकती है आने वाले कुछ सालों में। सबसे पहले तो बात करने वाला हूं कि battery के अंदर जो यहाँ पे सबसे बड़ा चेंज आने वाला है वो आएगा 2027 में, जहां पे यूरोपियन यूनियन एक ऐसा लॉ लेकर आने वाली है जिसके अंदर मोबाइल फोन्स के अंदर रिमूवेबल battery होगी। अब ये बिल्कुल टाइप सी वाले लॉ जैसा है जिसके अंदर यूएसबी टाइप सी पोर्ट का होना यहाँ पे जरूरी था। अब यही चीज आ गया कि रिमूवेबल batteries के साथ। अब देखना है जो कंपनीज इसे किस तरीके से एग्जीक्यूट करती है, क्योंकि यहाँ पर यह नहीं बोला गया कि पीछे का बैक पैनल हटाना है, यहाँ पर यह कहा गया है कि यहाँ पे मोबाइल फोन के अंदर रिमूवेबल battery होनी चाहिए। हाल ही में एक फेयरफोन नाम का फोन भी यहाँ लॉन्च हुआ था जिसके अंदर रिमूवेबल battery थी और आठ साल तक सॉफ्टवेयर अपडेट यहाँ पे प्रॉमिस किए जा रहे थे ताकि जो लोग हैं वो अपने एक फोन को जितना लंबा चाहे उतना ज्यादा यूज कर सके, ताकि जिस तरीके से ई वेस्ट वगैरह को कम किया जा सके। हालांकि रिमूवेबल battery के पीछे ना जाने के कारण कंपनीज का यह था कि यहाँ पे मोबाइल फोन के अंदर आईपी रेटिंग भी देना चाहती थी, उसको ज्यादा स्लिम बनाना चाहती थी, उसके अंदर ज्यादा से ज्यादा चीजों को पैक करना चाहती थी। इसलिए धीरे धीरे काफी सारी कंपनीज रिमूवेबल battery को छोड़कर नॉन रिमूवेबल के पीछे चली गई थी। और one of the main reason ये था कि जो कंपनीज को भी पता है कि एक एक करके मोबाइल फोन धीरे धीरे जब उसकी battery डिग्रेड करेगी तब जो लोग है वो आगे चल के उसके जो नेक्स्ट जनरेशन वाले smartphone है उनके ऊपर जाएंगे। लेकिन battery टेक्नोलॉजी के अंदर सिर्फ यही एक चीज नहीं हो रही, इसके अलावा भी बहुत सारी ऐसी चीजें जो आपको यहाँ पे अपकमिंग फोन्स में देखने को मिलेगी। और इसके साथ जो अगली चीज आती है वो आती है Fast Charging की। हमें अक्सर पता है कि मोबाइल फोन के अंदर Fast Charging से कहीं ना कहीं battery के अंदर दिक्कत आती है। अब देखो यार, Fast Charging एक यूजफुल चीज भी है जिसके अंदर अगर आपका भी इमरजेंसी हो तो पांच दस मिनट में अपने फोन को charge कर सकते हो, बहुत अच्छा कंसेप्ट है। लेकिन अगर लंबे समय तक charge डिस्चार्ज की साइकिल अगर कंटिन्यू रखोगे फास्ट चार्जर पे तो कहीं ना कहीं ये battery के अंदर डिग्रेड करता है। हाल ही में batteries के अंदर कुछ चेंजेस करे कंपनीज ने जिस कारण से उनका जो लाइफ स्पैन है वो ज्यादा किया जा सके और जो डिग्रेडेशन 500 600 charge डिस्चार्ज साइकिल पे हुआ करता था उसे वो बढ़ा के 1000 charge डिस्चार्ज साइकिल पे कर रहे हैं। एप्पल जैसी कंपनी ने हाल ही में इस चीज को इंप्लीमेंट किया है और भी काफी सारी कंपनी इस चीज को इंप्लीमेंट कर रही है और क्लेम करती है कि 800 साइकिल्स, 900 या 1000 साइकिल्स पर भी उनकी battery का जो रिटेंशन है वो वैसा रहेगा और 80% के ऊपर battery हेल्थ आपको देखने को मिलेगी। ये एक काफी अच्छी चीज है जो अभी भी हो रही है। batteries के अंदर कुछ चीजों को इंप्लीमेंट किया गया ताकि Fast Charging को भी डिप्लॉय किया जा सके। लेकिन आपको एक बात बता सकता हूं अब क्या होगा, यहाँ पे Fast Charging के ऊपर किसी न किसी टाइप की लिमिट आपको देखने को मिलेगी। यानी कि आज के समय में कंपनीज ने क्या किया कि 100, 120, 125 वॉट पे लिमिट हो गई है, जबकि आज के समय में उनके पास टेक्नोलॉजी 200, 240 वॉट्स की, लेकिन उस चीज को वो डिप्लॉय नहीं कर रहे हैं। उसकी जगह वो ये चाहते हैं कि किसी एक स्टेबल वर्जन यहाँ पे क्रिएट किया जा सके। और जो charging वोल्टेज वाला जो गेम आज से एक से दो साल पहले शुरू हुआ था वो ऑलरेडी यहाँ पर खत्म होने लगा है और एक स्टैंडर्डाइजेशन वाली चीजें आ रही है। इवन ये भी बता सकता हूँ, काफी सारी कंपनीज अब ये भी प्लान कर रही हैं कि अपने खुद की प्रोप्राइटरी charging टेक्नोलॉजी को डिच करके किसी स्टैंडर्ड charging टेक्नोलॉजी के पीछे जाया जाए। यानी कि आने वाले फ्यूचर में एक सिंपल सी चीज हो सकती है कि एक कंपनी का फास्ट चार्जर लोगे वो अक्रॉस द बोर्ड सभी फोन्स के साथ कंपेटेबल रहेगा। ये जो खुद की प्रोप्राइटरी टेक्नोलॉजीज होती है ना, अब ये धीरे धीरे कम होते चली जाएंगी और जो स्टैंडर्ड होता है ना टेक्नोलॉजी का वो आता चले जाएगा। लेकिन बात करें तो charging के अंदर एक और बड़ी चीज आएगी और वो आएगी Qi टू charging का। अब देखा जाए तो ये जो charging की जो नए टेक आने वाला है, Wireless Charging का स्टैंडर्ड है, तो जैसा आपने आईफोन के अंदर मैग सेफ को देखा था ना, जिसके अंदर मैग्नेटिकली अटैच हो जाता है और वायरलेसली charge करता है फोन को, सेम यही कंसेप्ट यहाँ पे आने वाला है। हालांकि Wireless Charging android phone में बहुत पहले से अवेलेबल है, यहाँ तक कि फास्ट Wireless Charging के सॉल्यूशंस भी अवेलेबल है, लेकिन एक स्टैंडर्ड सॉल्यूशन अभी भी बाकी था और वो आने वाला है Qi टू charging के नाम पे। अब Qi टू charging के अंदर सबसे पहले तो 15 वॉट की पावर का कंजम्पशन होगा, इसके साथ ही मैग्नेटिक अलाइनमेंट होगा जिसके अंदर जो मैग्नेट्स होते हैं वो अलाइन करेंगे और मोबाइल फोन आपका charge होगा, और जो एनर्जी वेस्ट होती थी Wireless Charging में उसको मिनिमम से मिनिमम किया जाएगा और पहले से ज्यादा सेफ रखा जाएगा ताकि ओवर हीटिंग ना हो डिवाइस के अंदर और battery को भी सेफ रखा जा सके। ये Qi टू charging स्टैंडर्ड बहुत सही चीज रहेगा। लेकिन इसके साथ ही मैं आपको यहां बता सकता हूं कि यहाँ पे Wireless Charging के बाद जो अगली बड़ी चीज कही जा रही थी एयर charging, वो आएगी कि नहीं। देखा जाए तो एयर charging का कॉन्सेप्ट बहुत सारी कंपनीज ने अक्सर हमें दिखाया, लेकिन एयर charging का कॉन्सेप्ट अभी भी यहाँ पे फुल प्रूफ नहीं है। उसके अंदर इश्यूज थे, दिक्कतें थी और सिर्फ डेमोन्स्ट्रेशन पर्पस के लिए था। हालांकि मोबाइल फोन के अंदर जो battery के अंदर जो अब जो बड़ी चीजें आएंगी उसके लिए हमें 3 से 4 साल इंतजार करना पड़ेगा। देखो काफी लंबे समय से हम बात कर रहे थे कि ग्राफीन टेक्नोलॉजी आएगी, solid state batteries आएगी, ये आएगा वो आएगा। देखो सिंपल सी बात यह है कि battery की charging स्टैंडर्ड्स पे काम हुआ है, लाइफ साइकिल बढ़ाने पे काम हुआ है, charging पोर्ट्स और removable battery इन सब पे काम हो रहा है। लेकिन अंदर जो कोर battery टेक्नोलॉजी होती है, जो battery chemistry कहते हैं हम, उसके अंदर जो काम जो हो रहा है ना वो एग्जैक्टली smartphone से इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस के लिए नहीं हो रहा, वो हो रहा है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के लिए, जहां पे इंडिया प्लस ग्लोबल लेवल पे काफी सारी कंपनीज काम कर रही है। इवन सैमसंग की बात करें तो वो अपनी batteries के लिए भी जानी जाती है और उनका ये कहना है कि 2027 तक वो अपनी solid state batteries को यहाँ पर इंट्रोड्यूस करेंगे, जो कि बिल्कुल रेगुलरली जो lithium ion batteries होती है वैसे ही काम करेगी। बस यहाँ पे डिफरेंस ये होगा कि यहाँ पे लिक्विड electrolyte की जगह एक solid state electrolyte को यहाँ पे यूज किया जाएगा। एनर्जी एफिशिएंसी देखने को मिलेगी, ज्यादा सेफ होगी, ज्यादा बेटर होगी, ज्यादा charge को होल्ड कर सकेगी। लेकिन ये टेक्नोलॉजी भी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में पहले आएगी, यानी कि कार्स, स्कूटर्स, बाइक्स, इन सब के अंदर देखने को मिलेगी और उसके बाद ये टेक्नोलॉजी को इवॉल्व किया जाएगा आपके smartphones के लिए और लैपटॉप्स और charging के लिए। क्योंकि देखा है तो बेसिक chemistry तो सेम रहती है, लेकिन इनको इंप्लीमेंट करने का तरीका काफी अलग होता है। अक्सर हम मोबाइल फोन की battery कैपेसिटी को मेजर करते हैं एमएएच में, और बात सही भी है कि हम एमएएच में इस चीज को कर सकते हैं, लेकिन जो एमएएच रहती है ना वो रियलिटी में ये बताते हैं कि अमाउंट ऑफ करंट कितना है battery के अंदर, और एग्जैक्टली में जो अमाउंट ऑफ एनर्जी battery के अंदर है ना वो मेजर की जाती है वॉट आवर के अंदर। अब एमएएच सिर्फ इसलिए यूज किया जाता है क्योंकि ज्यादातर जो मोबाइल फोन्स होते हैं ना वो 3.7 वोल्ट पे ऑपरेट होते हैं, इस कारण से एमएएच यहाँ पे बात कर सकते हैं। लेकिन जब लैपटॉप या इलेक्ट्रिक व्हीकल में बात की जाती है ना तब वहां पे वोल्टेज हाई होता है, इस कारण से एमएएच में उनकी battery कैपेसिटी को नहीं देखा जा सकता और इसीलिए वहां पे वॉट आवर का कंसेप्ट आया था। लेकिन बात करें तो आने वाले समय में और क्या बड़ी चीजें हो सकती है, solid state design तो यहाँ पे batteries के अंदर आएगा और काफी सारी कंपनीज को प्रायोरिटाइज करेंगी। अभी भी आने में यहाँ पे काफी ज्यादा टाइम लगेगा और solid state battery काफी अच्छा फ्यूचर दिख रहा है smartphone के अंदर batteries का, जो कि पहले से ज्यादा सेफ होगी, ज्यादा चार्जेस को स्टोर करेगी और एक आइडियल सॉल्यूशन है। लेकिन अभी भी इसे बना पाना महंगा पड़ता है, इसलिए काफी सारी कंपनीज के लिए अभी भी तैयारी कर रही है। इसके साथ ही next generation lithium ion batteries के ऊपर भी काम हो रहा है। डिफरेंट टाइप के इलेक्ट्रोड मटेरियल्स को टेस्ट किया जा रहा है, इलेक्ट्रोलाइट्स को टेस्ट किया जा रहा है कि कैसे एग्जिस्टिंग battery को भी और ज्यादा एडवांस बनाया जा सके। लेकिन आपको एक बात बता देता हूँ, ये टेक्नोलॉजी भी बहुत ज्यादा दूर की है। 2030 से पहले इसका कोई नामो निशान देखने को नहीं मिलने वाला। और एक सिंपल सी बात बताता हूँ, smartphone की batteries के बारे में अक्सर बहुत बातें करते हैं, लेकिन आपको ये जानना जरूरी है, जब तक हमारे हाथ में टेक्नोलॉजी तैयार होकर नहीं आ जाती तब तक हम ये नहीं कह सकते कि ये चीज़ एग्जैक्टली में फ्यूचर है या नहीं है, क्योंकि कॉन्सेप्ट बहुत सारे इसके बारे में भी पास्ट में मैंने वीडियोस में बताया है कि कौन कौन सी batteries पे काम हो रहा है, लेकिन जब तक battery हाथ में नहीं आती तब तक इसके बारे में हम कुछ भी नहीं कह सकते। लेकिन हाँ, आने वाले पाँच से छह साल काफी इंटरेस्टिंग है, खास तौर पे smartphone और उनकी batteries के लिए, क्योंकि अब देखा जाए तो इनोवेशन जो बाकी है ना वो battery में है और वही आपको आने वाले कुछ सालों में देखने को मिलेगा। लेकिन कौन सा इनोवेशन प्रैक्टिकल होगा, कौन सा मेन स्ट्रीम होगा, कौन सा हमारे पास तक आएगा, उसके बारे में तो यार हमें इंतजार करना पड़ेगा। अगर आपको इस टाइप के वीडियोस अगर आपको इंटरेस्टिंग या पसंद आते हैं ना तो आप सब्सक्राइब करो चैनल को। Thank you आपको वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन में। Good bye.